जै गुरू जी संगजी आशुक्रवार है बड़ाई अच्छा दिन है बहुत शुप दिन है शुक्रवार का संगजी थोड़े दिनों में धंतेरस आने वाला है दिवाली आने वाली है बड़े बड़े तयोहार आने वाले हैं संगजी गुरु जी की अपार क्रेपा होती है अंतियोहारों के उपर इतना संगजी फेस्टिव सीजन आने वाला है कि मैं आपको क्या बताऊँ और गुरु जी मिरको इन दिनों के अंदर ये ससंग मिरसे शेयर करवा रहे हैं मिरको बड़ाई अच्छा रख रहा है संगजी आज का ससंग सुनके आपकी सारी परेशानिया खतम होने वाड़ी है अगर आपके घर में कोई परेशानी चल रही है कोई दिक्कट चल रही है संगजी तो आज वो खतम हो जाएगी सिर्फ और सिर्फ इस ससंग को सुनकर सभी तरह की परेशानी जैसे पैसो को लेकर दिक्कत पैसो की परेशानी फाइनेशल प्रॉबलम अगर आपके घर में चल लिया संगजी तो आज का ये शुकर वार का स्पेशल ससंग गुरू जी ने सिर्फ और सिर्फ आपके लिये बलेस कर दिया है अगर आप आज के स्पेशल ससंग को सुन लोगे ना इस ससंग को सुनने के बाद संगजी आपकी सारी परेशानिया खतम हो जाएंगे अगर आपको पता भी ने चलेगा कि ये सब कुछ कैसे हो गया गुरू जी आपके उपर क्रेपा कर देंगे संगजी गुरू जी आज आपके पूरे परिवार को बलेस कर देंगे तो आप आज मेरी बात मानो आज के इस शुकरवार के स्पेशल ससंग को पूरा सुनो ध्यान से सुनो बीच में छोड़ कर मत जाना और नीचे लाइक शेयर करने का बटन आ रहा है संगजी उसको भी जरूर दबाना तकि ये ससंग आगे और संगत तक जाए और संगत इस ससंग को सुने और गुरू जी की ब्लेसिंग उन सब को मिले जैसे हम सब को मिल रही है जै गुरू जी संगजी आज हम सब रितिका अंटी जी का ससंग सुनेंगे मैं ससंग को स्टार्ट कर रहा हूँ मैं रितिका गुरू जी की संगत मैं दिली के अंदर रहती हूँ दिल्ली में एक जगह हैं करोल बाग करके संगा जी वहाँ पे मेरा घर है और मैं वहीं पे अभी बैट के ससंग शेयर कर दूए अपने घर पे बैट के और मेरे सामने सीधा मेरे सामने संगा जी गुरू जी का सुहरूप है और मैं गुरू जी के चर्णों में बैठे वी हूँ संगा जी आप सब जानते हो थोड़े दिनों में धंतेरस आने वाला है दिवाली आने वाली है और भी बड़े बड़े त्योहार आने वाले हैं संगा जी पुरा ये फैस्टिव सीजन चल रहा है नॉमबर का महीना पुरा फैस्टिवल से भरा हुआ है संगा जी गुरू जी की अपार ग्रेपा होई है मेरे घर पे गुरू जी ने संगा जी मेरे घर में पैसों की बारिश खर दी है कहां मेरे घर में इतनी दिक्कत थी पैसों की संगजी हम लोग एक एक रुपे के लिए तरसते थे एक एक रुपया संगजी हम लोग बचाते थे पर हमारे घर में ना बरकत नहीं होती थी कभी और हमेशा संगजी पैसों की इतनी दिक्कत रही है घर के अंदर इतनी दिक्कत रही है शुरू से ही जब से संगा जी हम लोग छोटे थे बच्पन से हम देख रहे हैं कि पापा वो इतनी दिक्कत आ रही है पैसो की कभी आपा जॉब कर रहे हैं कभी कुछ कर रहे हैं संगा जी ये सब कुछ हमने अपनी आखों से देखा है और अब संगा जी गुरू जी ने साक्षाथ हमारे घर के अंदर पैसों की बारिश कर दी है आज मैं आपके साथ एक एक बाश शेयर करूंगी प्लीज आप ससंग को लाइक करते जाएए शेयर करते जाएए नीचे बटन आ रहे हैं दोनों और हम लोगों ने संगा जी कभी किसी को देखकर ऐसा नहीं किया कि हमारे पास ये नहीं है या हमारे पास वो नहीं है संग जी हमने कभी किसी को دेखकर ऐसी वाद हमारे मन में कभी आई आई नहीं जब कि संग जी, मेरे जो चाचाता हूओ है संग जी, मतलब उन सब के पास अपने घर हैं, अपनी गाड़ियां हैं अपने बिजनस हैं और मतलब खूब सारा पैसा है मेरे पापा ही है संगजी उनमें से कि ना तो उनके पास जॉब थी कोई और ना ही कोई काम था पका ना कोई बिजनस था तब भी संगजी हम लोग ना तीन बेहने हैं संगजी मैं तीन बेहने हूँ यह मतलब मेरी दो बेहने संगजी बड़ी वाली है मेरे पापा ने मेहनत करकर के संगा जी मतलब इतना स्ट्रगल किया नोने अपनी लाइफ के अंदर कि मैंने कभी किसी को नहीं देखा इतना स्ट्रगल करते हुए हम तीनों बहनों को नोने पढ़ाया लिखाया इतना बड़ा किया इस काबिल बनाया कि संगा जी हम लोग कुछ कर सकें और गुरू जी ने आज वो किरपा कर दी संगा जी हमारा अपना घर नहीं था पिछले 30 सालों से संगा जी मेरे पापा रेंट के घर पर ही रह रहे थे और मेरी मम्मी भी हम लोगों का जनम भी संगजी किराय के घर में ही हुआ था मतलब हम लोग ना बच्पन से हम किराय के घर पे रहे हैं मतलब तीस साल हो गए हैं मेरे बापा ममी की शादी होए वे पूरे तीस साल हो गए हैं संगजी मतलब तीस सालों से भी पहले का संगजी मेरे पापा कोई घर नहीं था आज गुरु जी ने हमें घर ब्लेस करके दिया है संगा जी वो भी इस नोवंबर के महिने में धन 13 से पहले दिवाली से पहले संगा जी गुरु जी ने हमारे घर पे पैसो की बारिश कर दिया है और ये सब कुछ कैसे हुआ ये मुझे नहीं पता अचानक से संगा जी अचानक से मतलब जैसे होता ना कि अपने आप कुछ चीजे हो जाती है और पता भी नहीं चलता ये सब कुछ कैसे हुआ हम लोग सोचते रह जाते हैं कि ये हुआ कैसे हुआ कैसे पर वो करते तो गुरु जी ही है संगजी गुरु जी ने संगजी चमतकारी कर दिया मतलब रातो रात हमारा अपना घर बन गया जो कि हम कभी सोच भी नहीं सकते कि हमारा अपना घर कभी दिल्ली के अंदर करोल बाग के अंदर होगा भी या नहीं हम लोग संगर जी रेंट पे रह रहा के ना हमारे सोच भी संगर जी वैसी होगी थी कि हम किराई पे रहेंगे किराई पे रहते हैं बस संगर जी ऐसी सोच होगी थी मतलब कभी दियान मिन जाता था कि हमारा अपना घर होना चाहिए अपना भी कुछ होना चाहिए संगा जी पर गुरुजी ने हमें वो ब्लेस करके दिया बिना हमारे कहे हमने कभी गुरुजी से कहा नहीं गुरुजी हमें घर ब्लेस करके दो हमें अपना घर चाहिए हम लोग तो संगा जी किराय के घर पे भी रही रहे थे ना वहां भी तो life कटी रही थी हमने कभी गुरूजी से complain नहीं करी गुरूजी आप सब को bless करते हो हमें भी दोगर हमने कभी कह आई नहीं संगा जी और ऐसा ही होता है अगर आप गुरूजी से कुछ मांगते हो ना संगा जी वो आपको मिल तो जाएगा पर वो आपके लिए अच्छा है या बुरा या आपको नहीं पता चलेगा वो तो आपको मिलने के बाद ही पता चलेगा कि वो आपके लिए अच्छा था या नहीं पर संगा जी अगर आप गुरूजी से कुछ मांगते हैं नहीं हो ना और गुरू जी को आप अपने आप देने देते हो तो संगा जी वो तो आपके लिए बेस से बेस्ट ही देंगे आपको जो आपके लिए बहुत अच्छा होगा आके आपके आगे की लाइफ के लिए बहुत अच्छा होगा वो आपको वही चीज देंगे संगा जी और हमारे उपर भी गुरू जी ने ऐसे ही करा संगा जी हमने कभी गुरू जी से कहा ही नहीं ना कभी पैसो को कहा कि हमें पैसे चाहिए या हम अमीर बन जाएं या कुछ ऐसी बात नहीं संगा जी कभी मन में आया है नहीं और गुरू जी ने हमें दिया इतना ग्रूजी दिया संगजी पिछले कुष दिनों में मेरे पापा की तवेच खराब हो गई थी उनको संगजी मतलब प्रॉब्लम हो गई थी एक गुरू जी ने संगजी बिना ऑपरेशन के talking उनकी फो प्रॉब्लम खत्म करी उनकी परेशानी खतम करी संगर जी बना डॉक्टर ने तो कह दिया था कि इनका उपरेशन होगा ऐसे इनको ठीक नहीं किया जा जा ता डॉक्टर ने संगर जी मतलब एक तरीक से जवाब देज़ा कि मैं ऐसे इनको ठीक नहीं कर पाँगा जबकि गुरुजी ने संगा जी उनको सिर्फ लंगर परशाद खिला कर उनको ठीक कर दिया मेरे पापा जी को बिल्कुल ठीक कर दिया संगा जी आज मेरे पापा जी बिल्कुल ठीक हैं बिल्कुल हेल्दी हैं बिल्कुल मतलब की फिक्ट हैं बिल्कुल Guru ji की इतनी क्रिपा घर पे होती है कि मैं आपको कैसे बताऊं एक बार हो तो मैं बताऊं भी संगजी हर रोज यह नहीं की क्रिपा होती है हर रोज यह कुछ नहीं कुछ हमारे लिए Liuyde equality देते हैं हमारे घर पर हिवार पे और हर एक संगत पर करते हैं संग जी ब्लेसिंग गुरू जी यह निकी सिर्फ हमारे ओपर हो रही है हर एक संगत को गुरू जी ब्लेस करते ही करते हैं चाए वो पहली बारी आ रहा है चाए वो दस भी बारी आ रहा है चाए पाँच भी बारी आ रहा है गुरू जी ने तो ब् ससंग को लाइक कर दो, शेयर कर दो, जै गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, ओम नमस्षिवाए शिवजी सदा सहाए, ओम नमस्षिवाए शिवजी सदा सहाए, ओम नमस्षिवाए शिवजी सदा सहाए, ओम नमस्षिवाए गुरु जी, सदा सहाए, जै गुरु जी, शुक संगजी ससंग अच्छा लगा तो लाइक करें शेयर करें और ब्लेसिंग ओल्वेस गुरुजी चैनल के साथ में ही जुड़े रहिए ताकि आपको गुरुजी के नएने ससंग सुनने को मिल सकें जै गुरुजी संगजी